नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। मादक पदार्थों से भरी दो एसयूवी पकड़ने के लिए बीकानेर के महाजन व गजनेर थाना क्षेत्रों में नाकाबंदी तोड़ने व पुलिस पर गोलियां चलाकर भागे वांछित हार्डकोर को जोधपुर के सरदारपुरा क्षेत्र से पकड़ लिया गया। शताब्दी सर्किल पर गैराज से बिना नंबर की एसयूवी भी जब्त की गई। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक राहुल बारहट के अनुसार फलोदी थाना अंतर्गत खारा गांव निवासी श्री राम बिश्नोई को पकड़ा गया है। बाद में बीकानेर की गजनेर थाना पुलिस को श्री राम बिश्नोई व उसकी एसयूवी सुपुर्द की गई। राज्य सरकार ने सभी 33 जिलों के प्रभारी मंत्री को अब बदलने के आदेश जारी किए हैं, जिसमें अब बीकानेर के प्रभारी मंत्री के रूप में प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष व शिक्षा मंत्री गोविंद डोटासरा जिम्मेदारी संभालेंगे। बीकानेर में इससे पहले साले मोहम्मद जिले के प्रभारी मंत्री थे। वहीं ऊर्जा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला बीकानेर संभाग के श्रीगंगानगर व हनुमानगढ़ के प्रभारी मंत्री होंगे। साथ ही उच्च शिक्षा राज्य मंत्री भंवर सिंह भाटी चूरू जिले के प्रभारी मंत्री होंगे। इसके अलावा भी कांग्रेस में महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। बता दें कि दो दिन पहले कांग्रेस की सहकारी कार्यकारी समिति में महत्वपूर्ण बदलाव हुए थे। जोधपुर शहर में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। ऐसे में मंडोर स्थित पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में भी पुलिस के 44 जवान संक्रमित हो चुके हैं। पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ओम प्रकाश गौतम ने बताया कि इन सभी में किसी प्रकार के कोई सिम्टम्स नहीं मिले हैं, लेकिन रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद सुरक्षा के तौर पर फिलहाल चलने वाले प्रशिक्षण को स्थगित कर दिया गया है। बीकानेर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की ओर से 14 सितंबर को बिजली उपकरणों का आवश्यक रखरखाव किया जाएगा। इसके चलते आज सुबह 7 से 11 बजे तक एमपी कॉलोनी सेक्टर 3 व 4, रामपुरा गली 1 से 20, कबीर आश्रम, सर्वोदय बस्ती, ओडों का मोहल्ला, रेलवे वर्कशॉप, गली नंबर 23, मरुनायक चौक, मोहता चौक, तेलीवड़ा, आसानिया चौक, चाय पट्टी, मावा पट्टी, मोहल्ला चूनगरान, अंत्योदय नगर सेक्टर बी आदि क्षेत्रों में बिजली बंद रहेगी। जोधपुर शहर की देवनगर थाना पुलिस ने जुआरियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए आठ जुआरियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने जुआरियों के पास से एक लाख पिचहत्तर हजार पाँच सौ रुपये भी बरामद किए। थाना अधिकारी सोमकरण ने बताया कि नट बस्ती मसूरिया में सार्वजनिक गली में ताश पत्तों के साथ रुपयों का दाव लगाया जा रहा था। बीकानेर रेल को निजी हाथों में देने की केंद्र की देने की केंद्र सरकार की मंशा के खिलाफ रेल कार्मिकों में लगातार रोष बढ़ता जा रहा है। रेल कर्मचारी संगठन अपने अपने स्तर पर निजीकरण का विरोध कर रहे हैं। North western railway employees union निजीकरण के खिलाफ जन जागरण अभियान चलाएगी। रविवार को अलग सागर रोड स्थित यूनियन कार्यालय में इस संबंध में एक बैठक हुई। इसमें all India railway men's federation के देशव्यापी आह्वान पर निजीकरण के खिलाफ जन जागरण सप्ताह मनाने का निर्णय किया गया। बीकानेर मंडल में सभी स्टेशनों पर एवं मंडल की सभी शाखाओं पर इस सप्ताह को ज्यादा से ज्यादा जनता के बीच जाकर सफल बनाने की इसकी रूपरेखा तैयार की गई।
जोधपुर शहर की बनाड़ पुलिस ने लापता हुई सात साल की बच्ची की तलाश कर उसे परिजनों के सुपुर्द कर दिया। बनाड़ थाना अधिकारी अशोक आंजना ने बताया कि नांदड़ी फांटा पर एक बच्ची रोती हुई मिली। इस पर पुलिस टीम ने तुरंत आसपास पुलिस वाहन में लगे पब्लिक एड्रेस सिस्टम के जरिए व व्हाट्सएप से बच्ची का फोटो संबंधित इलाके में शेयर किया। एक घंटे के भीतर बच्ची के परिजनों का पता चला, उन्हें थाने बुलाकर बच्ची को सुपुर्द किया। बीकानेर संभाग के सबसे बड़े राजकीय डूंगर महाविद्यालय की ओर से 16 सितंबर को प्रस्तावित पीटीईटी परीक्षा को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। समन्वयक डॉक्टर जीपी सिंह ने बताया कि संभागीय एवं जिला पर्यवेक्षकों की एक आवश्यक बैठक में पीटीईटी परीक्षा से संबंधित समस्त महत्वपूर्ण पहलुओं पर विचार कर आवश्यक निर्देश दिए गए। जोधपुर शहर के रातानाड़ा थाना इलाके में स्कूटी पर जा रही एक महिला के गले से चैन छीन बाइक सवार बदमाश भाग छूटे। इसके बाद पुलिस ने वाहन चेकिंग अभियान चलाया। साथ ही सीसीटीवी फुटेज के आधार पर बदमाशों की पहचान कर उनकी गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं। मामले में आईटीआई में चतुर्थ श्रेणी के पद पर कार्यरत पाबूपुरा निवासी लक्ष्मी की ओर से रिपोर्ट दी गई है। जोधपुर जिले के मतोड़ा थाना अंतर्गत पड़ासला गांव में देवरानी जेठानी की कहा सुनी मारपीट पर हमले में तब्दील हो गई। जेठानी ने पति की मौजूदगी में देवरानी व देवर को लाठियों से पीट पीट कर घायल कर दिया। पुलिस ने जेठ आदूराम को गिरफ्तार किया है। इस मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। जोधपुर जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग की ओर से कोरोना के खिलाफ एक और प्रभावी कदम उठाते हुए संक्रमित मरीजों को अब निजी अस्पताल में भी उपचार कराने हेतु अधिकृत किया गया है। इस कार्यवाही की प्रभावी क्रियान्वयन को लेकर जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने शहर के निजी अस्पतालों के संचालकों व प्रतिनिधियों की बैठक ली। इसमें कोविड 19 के उपचार हेतु विचार विमर्श करते हुए सभी प्रोटोकॉल के बारे में गहन समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान किए। कोरोना संक्रमण के उपचार प्रबंधन को लेकर प्रशासन एवं चिकित्सा विभाग की ओर से गंभीरता से प्रयास किए जा रहे हैं। कोविड 19 के संक्रमित मरीजों के ट्रीटमेंट को और अधिक प्रभावित करने के उद्देश्य से सवाई मानसिंह अस्पताल जयपुर के विशेषज्ञ प्रिंसिपल डॉक्टर सुधीर भंडारी एवं उनकी टीम ने संभागीय आयुक्त डॉक्टर समित शर्मा की उपस्थिति में वीसी के माध्यम से मरीजों के उपचार प्रोटोकॉल के बारे में विशेष जानकारियां प्रदान की। जोधपुर शहर में दिनों दिन बढ़ रहे कोरोना मरीजों को देखते हुए स्वास्थ्य सचिव वैभव गालरिया रविवार को जोधपुर दौरे पर रहे। उन्होंने संभागीय आयुक्त समित शर्मा व जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह से फीडबैक लिया। उन्होंने सर्किट हाउस में अधिकारियों से चर्चा की। उन्होंने मेडिकल कॉलेज के अधिकारियों के अलावा अस्पताल अधीक्षकों से भी चर्चा की। कोरोना वायरस की जांच से लेकर संबंधित मुद्दों पर गहन मंथन किया। इसके बाद महात्मा गांधी और मथुरादास माथुर अस्पताल का दौरा किया।
जोधपुर मेडिकल सहित अन्य पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी का national eligibility cum entrance test NEET 2020 रविवार को कोरोना गाइडलाइन के बीच हुआ। जोधपुर में 36 परीक्षा केंद्रों पर यह परीक्षा हुई। परीक्षार्थियों को दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया गया। इसके बाद परीक्षा दोपहर दो से पाँच बजे तक हुई। अभिभावकों को परीक्षा केंद्र से 100 मीटर पहले ही रोक दिया गया। विद्या भारती एवं भवानी आदर्श विद्या मंदिर द्वारा संचालित भवानी संस्कार केंद्र के भैया बहनों के अभिभावकों को सौर ऊर्जा टॉर्च का वितरण किया गया। प्रबंध समिति के सचिव मिश्री लाल प्रजापति ने विद्या भारती द्वारा चलाए जा रहे निःशुल्क संस्कार केंद्रों की विस्तृत जानकारी दी। महानगर संस्कार केंद्र प्रमुख रामकिशोर अग्निहोत्री ने सौर ऊर्जा टॉर्च के उपयोग के बारे में बताया। जोधपुर विकास प्राधिकरण के अतिक्रमण निरोधक दस्ते द्वारा सांगरिया फांटा से मुख्य सालावास रोड तक सड़क भाग के दोनों तरफ किए गए अतिक्रमण को ध्वस्त कर हटाया गया। दस्ते द्वारा सिरकियों से निर्मित छपरे, साइन बोर्ड, लकड़ी व लोहे की टेबलें, सब्जी के लोहे के स्टैंड, बलियों व कैनवास से निर्मित दुकानें, फल के ठेले इत्यादि से अतिक्रमण किए हुए पाए गए। दस्ते द्वारा कार्यवाही करते हुए उक्त सभी अतिक्रमणों को व्यापारियों से समझाइश करते हुए ध्वस्त कर हटाए गए। राजस्थान ब्राह्मण सेवा परिषद गो व समाज सेवा प्रकोष्ठ की ओर से हनुमान चालीसा का पाठ किया गया। साथ ही इक्यावन किलो फलों की सवामनी कर वानर सेवा की गई। एडवोकेट संजीव व्यास ने बताया कि संस्थाओं के संयुक्त तत्वाधान में चौपासनी स्थित सुंदर बालाजी मंदिर में पितृपक्ष के चलते हुए हनुमान चालीसा का पाठ किया गया। वह इक्यावन किलो फलों, केले व मक्की का भोग लगाकर वानरों को खिलाया गया। जोधपुर के जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह की अध्यक्षता में जिला कलेक्ट्रेट सभागार में जनहित एवं एवं आम जन के विकास से जुड़े हुए विकास कार्यों को लेकर बैठक आयोजित की गई। जिला कलेक्टर ने बैठक में जोधपुर में आरओबी निर्माण कार्यों की समीक्षा करते हुए निर्देश दिए कि सभी विभागों के अधिकारी सकारात्मक दृष्टिकोण रखते हुए इस दिशा में आवश्यक कार्यवाही करें। वर्ष 1965 के भारत पाक युद्ध में शहीद होने वाले भाखरी निवासी खुमाराम के शहीद स्मारक का अनावरण सोमवार को होगा। छप्पन साल बाद पूर्व सैनिक कल्याण बोर्ड अध्यक्ष प्रेम सिंह बाजोर ने शहीद स्मारक अपने निजी खर्च से बनवाया है। शहीद खुमाराम का जन्म भाखरी गांव के किसान मुकनाराम के परिवार में हुआ था। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के डॉक्टर बी आर अंबेडकर अध्ययन केंद्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस के अवसर पर लोकतंत्र एवं महिला अधिकार विषय पर विचार गोष्ठी एवं कार्यशाला का आयोजन किया जाएगा। अध्ययन केंद्र के निदेशक डॉक्टर भरत कुमार ने बताया कि कुलपति प्रोफेसर प्रवीण चंद्र द्विवेदी की अध्यक्षता में आयोजित कार्यशाला की मुख्य वक्ता पूर्व राज्यपाल एवं पूर्व मानव संसाधन मंत्री मार्गरेट आल्वा होगी। कार्यशाला पोस्टर का विमोचन कुलपति द्वारा किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।